नेक्स सवाल है, find the acceleration of the block A and B as shown in the diagram, so यह अपनी scenario है, यह situation दिया हुआ है, कि यह table, यह एक block, ऐसे पुली से connected है, यहाँ दूसरी पुली है, उससे एक और block connected है, और यह उसका देख और पुली से ऐसे connected है, और यहाँ की table, अब इसका जो mass दिया हुआ है, वो अपने को दिया और यह वाला 5 kg है, let's call this mass M1, let's call this mass M2, हम इन दोनों का acceleration क्या होगा है, बताना है, so let us say इसका acceleration A1 है, इसका acceleration आपका A2 downwards है, रसी में आटेंचन T, T, T इधर होएगी, यहाँ पे आपकी टेंचन 2T होएगी, ठीक है, अगें यहाँ यहाँ पे तीन variable है, A1, A2 और टेंचन तो आपको तीन equation चाहिए होगे, एक equation इसके अब बीडी से आएगी, एक इसके अब बीडी से आएगी, और तीसरे equation के लिए आपको constraint motion चाहिए, now constraint motion एक बाफे समझते हैं, तो अगर मान लो यह particle आपका 1 cm displaced हुआ है, एक काम करते हैं, इसको ऐसे देखते हैं, अगर यह वाला 1 cm नीचे गया है, एक inch या एक millimeter या एक meter, whatever, तो यह अगर नीचे गया है, तो यह pulley 1 cm नीचे जाएगी, जानि कि यह रस्ती और यह रस्ती दोनों आपकी 1 cm खीचेंगी, इसका मतलब इसको 2 cm आगे जाना होएगा, ठीक है, तो इसका मतलब यह है कि आपका A1 जो है, that will be equal to twice A2, यह आपकी equation 1 हो गई, constraint motion से यह आपकी equation आ गई, ठीक है, इसको आप pulley constraint से भी solve कर सकते थे, of course, ठीक है, बट हमने इसको ऐसे लिख लिख लिया, अब इसका अगर FBD लिखें, इसका तो पहले M1 मास का FBD बना लेते हैं, M1 मास है, उसका FBD बनेगा, कि यह आपका block है, इधर आपकी tension T आ जा रही है, और यह आपका A1 acceleration से सारी चीज़े move कर रही है, तो इसकी जो equation है, वो लिखे जा सकती है, T will be equal to M1 A1, यह आपकी equation 2 हो गई, यहाँ पे Mg और normal contribute नहीं करेंगे, नहीं रेस्टरिट करेंगे आपकी motion को, दोनों एक दूसरे को balance करेंगे, तो अपनी equation of motion में उसका काम नहीं आएगा, ठीक है, similarly आप अगर M2 block का FBD बनाएं, इसका FBD बनेगा, कि नीचे तो आपका force लगा, M2G, ऊपर आपकी 2T tension हाई, और यह आपका A2 acceleration है, तो इसकी equation बन जाएगी, M2G minus 2T will be equal to M2 A2, now यहाँ से अगर हम A1 की value यहाँ insert कर दें, तो यह आपक call this equation number 2, और यह होगी equation number 3, अब इसमें अगर हम twice A2 आए, अब अगर हम करें, इसको twice करके इसमें add कर दें, यहाँ फिर ऐसा करें कि T की value यहाँ पर insert कर दें, let's say that, so T की value यहाँ पर insert करेंगे, so यहाँ आपका equation बन गई, M2G minus, इसका twice, यानि की 4M1 A2 will be equal to M2 A2, which implies A2 वाली ट जाएगा, M2G will be equal to M2 plus 4M1 multiplied by A2, इसका मतलब यह है कि आपका A2 जो है, इस वाले का acceleration, वो आ गया, M2 divided by M2 plus 4M1G, value यहाँ पर रख देते हैं, यह 5 kilo है, यह 2 kilo है, so M2 है अपना 5, so this A2 will be equal to 5 plus 5 plus 4 multiplied by 2G, यह नीशे बना 4, 2, 2, 8 plus 5 is 13, so A2 आ गया, 5 by 13G downwards, और आपका A1 जो है, इस equation से यह बन जाएगा, 10 by 13G right and side, ठीक है, so यह आपकी acceleration की values हो जाएगे,